अगर हर रोज कुछ नया सीखने की प्रचंड इच्छा रखते हो तो इस चैनल को जरूर subscribe करना, बेल आइकन दबा लेना और ऑल पर क्लिक कर देना।
तो आज का जो वीडियो है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। हम सीखने वाले हैं ms word के कुछ ज़बरदस्त फार्मूले। मुझे लगता है मैंने कुछ गलत बोल दिया। फार्मूले तो एम एस एक्सेल में लगाए जाते हैं ना, ms word में कौन से फार्मूले लगते हैं? तो अगर आप भी यही सोचते हैं कि ms word में फार्मूलेज नहीं लगते हैं तो ये वीडियो ख़ास तौर पे आपके लिए है। नमस्कार, मैं Abhimanyu Bhardwaj आपका स्वागत करता हूं my big guide smart class में। इस चैनल पर मैं हमेशा आपके लिए बहुत ही यूजफुल tips and tricks लेकर आता रहता हूं।
तो ms word के फॉर्मूले बताने से पहले आप ये छोटा सा एक डेमो देखिए। यहाँ पे मेरे पास एक इनवॉइस है जिसका मैंने एक डेमो बनाया है और इस इनवॉइस के अंदर यहाँ पे मैंने डिस्क्रिप्शन में कुछ प्रोडक्ट्स लिखे हैं, उनकी क्वांटिटी है, उनका यूनिट प्राइस है, टोटल लिखा है, यहाँ पे ड्यू टोटल आया है और नीचे यहाँ पे टेक्स्ट में लिखा हुआ है जो यहाँ पे आप देख रहे हैं जो टोटल है वो यहाँ पे टेक्स्ट में भी लिखा हुआ है। तो आप सोच रहे होंगे कि ms word में तो टाइपिंग का काम होता है और ये सारी चीज़ें जो कैलकुलेशन मैंने की है वो मैंने मैनुअल की होगी, लेकिन ऐसा नहीं है। मैं आपको कुछ दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे जो आपको माउस की जो क्वांटिटी दिख रही है उसको बदल के मैं यहाँ से तीन से एक कर देता हूँ। अब आप सारी चीज़ों पर नज़र रखिएगा कि किस किस चीज़ के क्या प्राइस थे और ये पूरी टेबल को सेलेक्ट करके मैं यहाँ से सिर्फ प्रेस करूँगा F9। तो आप देखिए यहाँ पे जो टोटल ड्यू है वो बदल गया है, यहाँ पे जो उसका प्राइस था माउस का वो चेंज हो गया है और नीचे यहाँ पे आप देख रहे हैं 7825 यहाँ पे लिखा हुआ आ गया है। ऐसा हम और भी कर सकते हैं। तो मान लीजिए मैं यूएसबी की क्वांटिटी भी यहाँ से एक कर देता हूँ और उसके बाद में सिंपल मैं पूरी टेबल को सेलेक्ट करके और F9 press करूँगा तो आप देखिए यहाँ पे भी वो सारा इफेक्ट एक साथ में पड़ जाएगा। अब ये हमने किया कैसे, कैसे बनाया हमने इसको ms word में इस तरह से। सो इस वीडियो में पूरे बने रहिएगा। इसके अलावा और भी फॉर्मूलेज जो ms word के अंदर लगाए जाते हैं उसके बारे में भी हम जानकारी लेने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। सो यहाँ पे आप मेरे पास देख रहे हैं, मेरे पास एक ब्लैंक इनवॉइस है जिसमें मुझे क्वांटिटी तो डालनी पड़ेगी और यूनिट प्राइस भी भरना पड़ेगा, लेकिन आगे जो सारी चीज़ें हैं वो ऑटोमेटिक आ जाएंगी। कैसे आएंगी, चलिए इसके बारे में जल्दी से समझते हैं। तो यहाँ पे अगर हमें किसी चीज़ का टोटल निकालना है, यानी ये कॉलम से ये कॉलम को मल्टीप्लाई करना है, तो सिंपल हमें क्या करना होगा, कंट्रोल के साथ में F9 को प्रेस करना होगा। उसके बाद यहाँ पे एक फील्ड जनरेट हो जाएगा। ये फील्ड बिल्कुल वैसे समझ लीजिए जैसे एम एस एक्सेल में एक फील्ड जनरेट होता है या सेल होता है। अब इस सेल के अंदर हम जो भी formula लगाएंगे वो प्रॉपर वर्क करेगा ms word के अंदर। वो कैसे करेगा, तो उसके लिए भी आपको सिंपल यहाँ पे अगर दो सेल्स को मल्टीप्लाई करना है, यानी इस सेल को और इस सेल को, तो यहाँ पे हमें मल्टीप्लाई का formula लगाना पड़ेगा। अब वो formula कैसे वर्क करेगा, क्योंकि एक्सेल में तो आपको सेल का नेम पता रहता है, सेल का नाम पता रहता है, यहाँ नहीं पता है। तो यहाँ पे सिंपल आप वैसे ही सेल का नाम अपने हिसाब से रख लेंगे। तो जैसे ये पहला कॉलम है तो कॉलम ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया और ये डी हो गया, और उसके हिसाब से जो रॉ नंबर है वो ऐसे ही चलेगा जैसे एक्सेल में चलता है। ये एक हो गया, ये दो हो गया, ये तीन और ये चार और ये पाँच, इस तरह से। तो जिस कॉलम हम काम कर रहे हैं टोटल वाले में वो है कॉलम डी, यूनिट प्राइस वाला जो कॉलम है वो है कॉलम सी और क्वांटिटी वाला जो कॉलम है वो है कॉलम बी। इस तरह से आप समझ लीजिएगा। चलिए अब शुरू करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बराबर का निशान लगाएंगे, उसके बाद हम ब्रैकेट को ओपन करेंगे। अब हमें क्वांटिटी से यूनिट प्राइस को मल्टीप्लाई करना है, तो क्वांटिटी वाला जो कॉलम है वो है बी, तो यहाँ पे हम पहले टाइप करेंगे बी, और बी का कौन सा सेल है, वन तो ये हो गया क्वांटिटी जिसमें लिखा है, तो ये है टू, तो यहाँ पे लिखेंगे हम टू। उसके बाद एस्ट्रिक लगाएंगे यानी कि स्टार लगाएंगे जो मल्टीप्लायर का साइन होता है, और ये आपको न्यूमेरिकल कीपैड के ऊपर मिल जाएगा माइनस बटन के बराबर, डैश मान लीजिए, माइनस मान लीजिए। उसके बाद फिर यहाँ पे हम लिखेंगे सी और यहाँ पे लिखेंगे टू और ब्रैकेट बंद कर देंगे। अब सिंपली हमको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, कीबोर्ड से F9 को प्रेस करना है। जैसे हम F9 press करेंगे तो यहाँ पे इन दोनों की मल्टीप्लाई वैल्यू आ जाएगी। इस तरह से ये जो हमने पैंतालीस सौ लिखा है इसको भी यहाँ कॉपी कर लेंगे चारों कॉलम्स के अंदर। अब आप कहोगे कि नहीं यहाँ तो रिजल्ट तो यही आ रहा है, अब सेम ही रिजल्ट आएगा, अलग तो आएगा नहीं। अब इसको सही करने के लिए थोड़ा सा बदलाव हर किसी फॉर्मूले में करना पड़ेगा। यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप नहीं काम करता है, तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे जो आपकी वैल्यू है तो यहाँ पे आपको लेआउट का ऑप्शन दिखेगा, इस पर चले जाइए और यहाँ पे formula का ऑप्शन मिलेगा, इस पर चले जाइए, यहाँ पे आपको formula दिख जाएगा। अब बस करना क्या है, आपको टू की जगह दोनों जगह थ्री करना है। अब वो थ्री क्यों करना है, तो ये जो सेल थे दोनों, ये बी टू और सी टू थे। अब ये अगले वाले सेल जो आएंगे बी थ्री और सी थ्री आएंगे, फिर बी फोर और सी फोर और फिर बी फाइव और सी फाइव आएंगे। सो ये यहाँ पे हमने चेंज किया है इसको, तो ये बदल चुका है। इसी तरह से यहाँ पे भी हम चेंज करेंगे, तो यहाँ पे फोर कर देंगे, ये देखिए फोर हो गया, और इसी तरह से यहाँ पे करेंगे फाइव। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको टेबल बनाने के लिए ms word की ही ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन बहुत कम अगर आपको एक्सेल आता है, आपको नहीं आता है, तो आप ms word में ही ये सारे काम कर सकते हैं। अब देखो टोटल ड्यू निकालना बहुत आसान है, कुछ नहीं करना है। सेल के अंदर क्लिक करो, यहाँ पे लेआउट का ऑप्शन मिल जाएगा, इसमें यहाँ पे formula दिखाई देगा, इस पर क्लिक कर दो, अपने आप वहाँ पे वो formula लिखा आ जाएगा, इक्वल टू सम ब्रैकेट में अबव। इसको जैसे आप ओके करोगे तो यहाँ पे आपको इसका टोटल मिल जाएगा। अब इसका टेक्स्ट आपको बनाना है, वो कैसे बनाओगे, सो यहाँ पे आप क्लिक करोगे और इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन आपको होने वाला है अगर आपने कुछ सेल्स मर्ज कर रखे हैं। देखो ऊपर के तो कॉलम हम गिन रहे थे एक दो तीन चार, लेकिन नीचे के कॉलम हम चार नहीं गिनेंगे क्योंकि यहाँ पे एक कॉलम हमारा मर्ज है। तो नीचे जो कॉलम मर्ज है उनको हम उसी तरह से गिनेंगे, एक दो तीन है यहाँ पे, ठीक है। तो ये कॉलम कहलाएगा ए बी और सी। जो आप इसको ऊपर हम जो रीड कर रहे थे इसको कर रहे थे हम डी, लेकिन यहाँ आके अब ये बन गया सी क्योंकि यहाँ पे हमने ये कॉलम मर्ज कर दिया। अगर मर्ज नहीं करते तो ये डी ही कहलाता। अब सिंपल आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे फिर से कंट्रोल के साथ F9 दबाना है। अब हम इस नंबर को टेक्स्ट में कन्वर्ट करने वाले हैं। ध्यान से देखिए, अब बड़ा मज़ा आने वाला है, बहुत सिंपल फार्मूले के साथ में। सो यहाँ पे हम इस कॉलम को, ये सेल को हम कन्वर्ट करने वाले हैं टेक्स्ट में। तो इसके लिए फिर से लगाएंगे हम यहाँ पे बराबर का निशान और इसका नाम टाइप करेंगे। तो देखो यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया कि कॉलम नेम ये मर्ज हमने कर रखा है तो सी तो ये हो गया और ऊपर से लेके हम काउंट कर लेंगे। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। तो यहाँ पे हम लिखेंगे सी बारह। उसके बाद यहाँ पे हम ये उल्टा वाला जो एक ब्रैकेट है इसको लगाएंगे और इसके बाद एस्टेरिक लगाएंगे और यहाँ पे हम टाइप कर देंगे C A R D card text और F9 press करेंगे। जैसे आप F9 press करेंगे तो यहाँ पे इस नंबर का टेक्स्ट लिखा हुआ आ जाएगा। अब इसमें कहीं भी आपको कोई भी चेंज करना हो तो आप आसानी के साथ में कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे पाँच कर देता हूँ और यहाँ पे कर देता हूँ दस। तो यहाँ पे आप देखिए मैंने सभी प्रोडक्ट्स की जो क्वांटिटी है वो चेंज कर दी है। अब मुझे अभी इस प्रोडक्ट्स को अपडेट करना है तो सिंपल क्या करना है, सिर्फ मुझे किसी भी फील्ड को सेलेक्ट करके, अगर इंडिविजुअल फील्ड मुझे करना है तो फील्ड सेलेक्ट करके F9 press कर देना है और जो सारे नंबर्स हैं वो चेंज हो जाएंगे। इसके अलावा अगर आपको ms word में कुछ प्रैक्टिस करनी है और आपके पास कोई टाइपिंग के लिए कोई भी चीज़ नहीं है और आपको रैंडम कुछ टेक्स्ट चाहिए तो कहीं से कॉपी पेस्ट करने की आवश्यकता नहीं है। आपको बराबर का निशान लगा के केवल यहाँ पे रैंड टाइप करना है और दोनों ब्रैकेट्स को बंद करके सिर्फ एंटर कर देना है। आपके पास एक रैंडम पैराग्राफ यहाँ पे आ जाएगा। सो एक बहुत अच्छा formula है यहाँ पे एम एस एक्सेल में काम करने का। अब आपको रैंडम टेबल चाहिए यहाँ पे, तो टेबल का formula कुछ नहीं है, एक शॉर्टकट है बहुत अच्छा सा कि प्लस दबाइए। ये प्लस जो इंडिकेट करता है ये करता है आपके कॉलम को। बीच का जो स्पेस में माइनस आपको दबाना है और ये दबाना है आपको न्यूमेरिकल कीपैड से, और ये इंडिकेट करता है आपके विड्थ को, कॉलम की विड्थ को। अब जब मैं प्लस दबाऊंगा तो ये समझ लीजिए एक कॉलम के बीच की दूरी आ गई। इसी तरीके से आपको जितने कॉलम चाहिए प्लस और माइनस कर लीजिए, बीच की दूरी बढ़ा लीजिए। ठीक है, मैं बीच की दूरी बढ़ा के प्लस दबाता हूँ एंड then enter में करूँगा तो यहाँ पे आपके सामने टेबल जनरेट होके आ जाएगी। सो, इस तरह से हमने ms word के कुछ पावरफुल और सीक्रेट्स फॉर्मूले यहाँ पे सीखे हैं जो आपके बहुत काम आ सकते हैं। और आपको अगर लगता है कि ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, आप भी इसी तरीके से ms word के अंदर या और बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स के अंदर एक्सपर्ट बने, एक्सेल के अंदर एक्सपर्ट बने, तो आप हमारी वेबसाइट पीसी स्किल के कोर्सेज को ज्वाइन कीजिए।
हम देने वाले हैं अपने सब्सक्राइबर्स को साल का सबसे बड़ा गिव अवे, सबसे बड़ा ऑफर।
तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक करके आपको पहुंच जाना है हमारी वेबसाइट pcskill.in पर, और यहां पर आपको दिखाई देगा हमारा सबसे popular course A to Z computer mastery pen drive course.
हम देने वाले हैं बिल्कुल फ्री में ये शॉर्टकट की प्रिंट किया हुआ स्पेशल मग, जिसको आप अपनी टेबल पे रख सकते हैं या किसी को गिफ्ट कर सकते हैं। इस पे जो शॉर्टकट्स दिए गए हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट शॉर्टकट हैं। इसके साथ में हम फ्री में देने वाले हैं ये माउस पैड, जिस पे भी बहुत सारे शॉर्टकट्स जो हैं, बहुत यूजफुल शॉर्टकट प्रिंट हैं, जिसको आप अपनी टेबल पे रख सकते हैं। ये प्रीमियम माउस पैड, ये प्रीमियम माउस पैड आपको याद दिलाता रहेगा काम करते समय उन शॉर्टकट्स के बारे में। हम देने वाले हैं बिल्कुल फ्री में ये हिंदी कीबोर्ड शॉर्टकट का जो स्टिकर है वो, जिसे आप कीबोर्ड पे लगा के हिंदी टाइपिंग सीख सकते हैं। हम देने वाले हैं बिल्कुल फ्री में एक्सेल कीबोर्ड शॉर्टकट्स के ये स्टिकर्स, जिसे आप अपने कीबोर्ड पे लगाकर सिर्फ 10 मिनट के अंदर एक्सेल के एक्सपर्ट बन सकते हैं। हम देने वाले हैं बिल्कुल फ्री में ये pdf ई बुक्स जो आपको आपके काम में help करने वाली हैं। हम बिल्कुल फ्री में देने वाले हैं ये 1800 प्लस शॉर्टकट्स के pdf जो आपकी help करने वाले हैं आपके काम के अंदर। इसमें Word, Excel, PowerPoint, Tally, Photoshop, Corel Draw, page maker, ये ऐसे सारे जो सॉफ्टवेयर हैं उनके शॉर्टकट्स दिए गए हैं जिन्हें आप बड़े आसानी के साथ में यूज़ कर सकते हैं। हम बिल्कुल फ्री में देने वाले हैं ये प्रैक्टिस फाइल जिससे आप कभी भी कोई भी चीज़ सीखते समय इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये सब कुछ आपको कहाँ मिलेगा? ये मिलेगा आपको हमारे इस Pendrive Course के अंदर, जिसमें 1000 से ज़्यादा लेसन है, बिल्कुल हिंदी शुद्ध सरल भाषा में। और ये Pendrive Course बिल्कुल ऑफलाइन चलता है, यानी टीवी पे आप इसे चला सकते हो, फ़ोन पे चला सकते हो, आप इसको अपने लैपटॉप और कंप्यूटर पे भी चला सकते हो और इंटरनेट की कोई ज़रूरत नहीं है। आपका डेटा जो बचना है ना वो तो पूरा बचेगा। अनलिमिटेड टाइम, जितनी बार आप देखना चाहो, यानी लाइफ टाइम एक्सेस के साथ। अगर आप एक साल का कोर्स कहीं से भी लेते हो ना तो दो ढाई हज़ार रुपये का आता है, लेकिन ये जो Pendrive Course है लाइफ टाइम एक्सेस के साथ, यानी दस साल तक भी आप, जब तक पेन ड्राइव ख़राब ना हो आपकी, तब तक आप देखते रहो, कितनी बार भी देखो, खुद देखो, अपने किसी रिश्तेदार को गिफ्ट कर दो, बच्चे को गिफ्ट कर दो, उसके भी बहुत काम आएगी। इस पेन ड्राइव के अंदर एक हज़ार से ज़्यादा लेसन है और जो प्रोफेशनल कोर्सेज हैं ना उनकी लिस्ट मैंने ये साइड में दे रखी है। Word, Excel, PowerPoint, Tally, Photoshop, Corel Draw, computer hardware, HTML, बहुत सारे प्रोफेशनल कोर्सेज आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। और इस कोर्स के अंदर एक गिव अवे और भी है जो है कैनवा का कोर्स। अगर आप प्रोफेशनल ग्राफिक डिज़ाइनर बनना चाह रहे हैं तो ये कैनवा कोर्स आपके बहुत काम आने वाला है। और क्या-क्या मैं देने वाला हूँ अभी और सुनो, अभी तो लिस्ट बहुत लंबी है। तो अभी ये जो Pendrive Course है ये हमारी साइट पे दस हज़ार रुपये का था, हमने उसके प्राइस कम कर दिए हैं पंद्रह अगस्त के अवसर पर, और ये सिर्फ आपको चौबीस सौ निन्यानवे रुपये का मिलने वाला है। Pendrive Course को सिर्फ ऐड टू कार्ट करना है, डायरेक्टली बाई करना है, चौबीस सौ निन्यानवे रुपये का ये Pendrive Course आपको मिल जाएगा। इसके साथ में अगर आप बहुत ज़्यादा कंप्यूटर यूज़ करते हो, मोबाइल फ़ोन यूज़ करते हो, तो ये कंप्यूटर ग्लास आपको, जिसकी कॉस्ट फोर थाउजेंड रुपीज़ है, केवल एक हज़ार रुपये में मिलने वाला है। कोई कूपन कोड यूज़ करने की जरूरत नहीं, डायरेक्ट जाओ, डायरेक्ट परचेज करो और फ़ायदा उठाओ इन सारी चीज़ों का। देखो, हमारा जीवन का सबसे बड़ा जो इन्वेस्टमेंट होता है वो होता है हमारे स्किल्स के अंदर। अगर हमारे पास स्किल्स हैं तो हम उससे कुछ भी कर सकते हैं। मतलब आप दुनिया का कोई भी काम करने जा रहे हो और आपके पास कुछ आता नहीं है तो बेकार है। आपके पास अगर स्किल है तो ये आपकी सबसे बड़ी संपत्ति हो सकती है, सबसे बड़ी दौलत हो सकती है। तो अपने स्किल्स को बढ़ाओ इस पंद्रह अगस्त पर, इस आज़ादी पर कुछ नया सीखो। बच्चों को गिफ्ट कर सकते हो, बड़ों को गिफ्ट कर सकते हो, जिसको चाहो उसको गिफ्ट कर सकते हो। और लास्ट में मेरी टीम में मनोज और तरुण आपकी help करने के लिए बैठे हैं। नीचे मैंने नंबर दे रखा है, नंबर पे कॉल करो, अभी बात करो अगर कोई भी डाउट है। और साथ में मैं आपको देने वाला हूँ आईएसओ सर्टिफिकेट। ये कोर्स कंप्लीट करने के बाद एक ऑनलाइन एग्जाम होगा और मेरी टीम से आपको कॉन्टैक्ट करना है, वो आपको देगी एक आईएसओ सर्टिफिकेट जिसे आप अपने रेज्यूमे के साथ ऐड कर सकते हो और किसी भी जॉब इंटरव्यू के अंदर लगा सकते हो। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। आप ज़रूर से Pendrive Course को ज्वाइन करोगे। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, वहां से जाइए, ज्वाइन करिए, जाइए हमारी वेबसाइट pcskill पर और वहाँ से ज्वाइन करिए Pendrive Course को और अपना रिव्यू मुझे ज़रूर दीजिए और ये सारे गिव अवे का फ़ायदा उठाइए। तो कल रात 12 बजे तक ये ऑफर वैलिड रहेगा, जितने लोग भी चाहें उतने लोग जाके ज्वाइन कर सकते हैं और इस ऑफर का लाभ उठा सकते हैं। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।